Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो ये देखिए, ये मैं बना रही हूँ तरबूज के छिलके की सब्जी। तो ऐसे तो तरबूज के छिलके की कई रेसिपियाँ बनती है, जैसे टूटी फूटी बनती है, पेठा बनता है, मुरब्बे बनते हैं, मिठाइयाँ बनती है, तो कई रेसिपी इसकी बनती है। पर आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी सब्जी। इस छिलकों को अच्छे से धो लेना है और पीछे का जो छिलका है उसको साफ़ कर लेना है। तो उसके बाद में ही कट कर रहे हैं सब्जी को। तो पूरी सब्जी हमने कट कर ली है और इधर मैंने तेल कढ़ाई में चढ़ा दिया है और ये ऑयल है सरसों का और इसमें डाल देना है जीरा। तो ये ऑयल गर्म हो गया, तो अब इसमें जीरा डाल रहे हैं। और सब्जी का पूरा स्टेप बाय बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये सब्ज़ी मेरी मम्मी जी बना रही है, मतलब मेरी सासू माँ। तो वो सब्ज़ी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, मैं नहीं बना रही हूँ, पर ये आपको मैं तरीका शेयर कर रही हूँ कि हमारे किस तरह से बनाते हैं, इसलिए मैंने कैप्चर कर लिया आपको बताने के लिए। तो इधर देखिए, मैंने ये सब्ज़ी है जिसको छील के और कट करके रख रखी है। और इधर 2-3 हैं जो प्याज है उनको बारीक चॉप कर रहे हैं और 4-5 6 हरी मिर्च उनको चॉप कर लेनी है। तीनों को चॉप करके रख दिया है और इधर डाल दिए है हरी मिर्च और प्याज को एक साथ ही डाल दिया है। अब इसको चला लेंगे और थोड़ा से प्याज ऐसे ट्रांसपेरेंट हो जाए जब तक इसको चलाते ना है। तो इसकी सब्जी है जो बहुत ही टेस्टी बनती है। ऐसे तो कई तरीके से बनती है, किस तरह से भी बना सकते हो। हमारा तरीका किस तरह का है इसको बनाने का पूरा देखिएगा, इसकी मत करिएगा कि हमारी तरफ किस तरह से बनता है। जैसे हम राजस्थान में रहते हैं तो इधर किस तरह से बनती है। तो ये प्याज थोड़े ट्रांसपेरेंट से हो गए हैं। उसके बाद में डाल दिए तरबूज के छिलके की ये कट कर ली, तो इसको डाल दिया है। तो इसकी सब्ज़ी है यकीन माने बहुत ही टेस्टी बनती है खाने में। हमने खाया उसके बाद में हमें बहुत ही टेस्टी लगी, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर की जाए। तो ये सब्ज़ी है जो जैसे और कोई सब्ज़ी खाओगे उससे कम नहीं लगेगी और खाने के बाद में कोई ऐसे नहीं बताएगी कि तरबूज के छिलके की सब्ज़ी हो सकती है। तो अब इसमें मैंने अभी तक कोई मसाले इसमें ऐड नहीं किए हैं। तो इसमें सबसे पहले नमक डाल देना है। नमक इसमें करीबन 1.5 चम्मच डाला है। अब इसमें हल्दी डाल रहे हैं और मसाले अच्छे से डालें जिसमें ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और हल्दी भी करीबन 1 चम्मच से ज़्यादा 1 चम्मच ही डाली है। और लाल मिर्च पाउडर 2 चम्मच डाले हैं। और अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कि आपको कितनी मिर्च और नमक खाना है, उसके अकॉर्डिंग देख के डालिएगा। पर इसमें थोड़ी ज़्यादा ही सब्जी मसाले पड़ते हैं। और थोड़ा सा और नमक डाल दिया था, थोड़ा कम लग रहा था इसलिए थोड़ा और नमक 1/4 चम्मच डाल दिया। अब इन मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें इस सब्जी में पानी बिल्कुल भी नहीं पड़ता है, बिल्कुल सूखी बनती है, क्योंकि जो तरबूज होता है उसके छिलके में भी बहुत सारा पानी होता है ऑलरेडी, तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, बिल्कुल सूखी सब्जी बनेगी। और इसमें हमने जो मसाले मिलाने थे वो मिला दिए हैं। अब लास्ट में मिलाना है, कुछ नहीं मिलाना है। तो अब इसको अच्छे से मसाले की कोटिंग चढ़ा लेनी है। तो ये अच्छे से मसाले की कोटिंग चढ़ गई। उसके बाद में एक टमाटर लंबे लंबे साइज़ में काट करके डाला है। ये मेरी मम्मी जी बना रही है इसलिए इस तरह से कट करके डाल रही है। आप चाहो तो छोटे छोटे बारीक चॉप करके टमाटर डाल दीजिए। तो ये टमाटर इसमें एक टमाटर इसमें ऐड किया है। और उसके बाद में इसमें खटाई डाल सकते हो, खटाई से ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। जैसे आमचूर पाउडर डाल दीजिए, इस टाइम आमी भी आ रही है, जैसे केरी आ रही है उसे आमी भी बोलते हैं, तो डाल दीजिए। अब इसमें मैंने जैसे लहसुन और अदरक है उसको कूट के और इसमें डाल दिया है। फ्रेश डालना है, यदि आप चाहो तो पेस्ट डाल दीजिए लहसुन और अदरक का, तो ये डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो इसमें खटाई डाली, खटाई से बहुत ही टेस्टी लगती है खटाई। जैसे मैंने बता ही दिया है, केरी, अमचूर पाउडर, नींबू, जो आपके पास खटाई वो डाल दीजिए। अब हम इसमें डाल रहे हैं, अब लास्ट में मैं इसमें कुरुंजे डालने वाले हैं। तो कुरुंजे जिसे खट्टे होते हैं, कुरुंजे नाम सुना होगा, हमारे राजस्थान में होते हैं कुरुंजे। तो ये कुरुंजे लास्ट में डाले हैं। तो कुरुंजे आपके पास ना हो तो आमी की खटाई, अमचूर पाउडर, जो आपके पास खटाई हो वो डाल दीजिए। तो ये कुरुंजे डाल दिए हैं, इनको अच्छे से मिला लेना है। तो ये चीज़ से बहुत ही टेस्टी चटपटी सी बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है, इसलिए इसमें खटाई डालना बहुत ज़रूरी है। अब लास्ट में इसमें डाल दिया है गरम मसाला। गरम मसाला डाल देना है इसमें। गरम मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आपको पसंद हो तो डालिए, ना स्किप कर दीजिए गरम मसाला। तो इसके गरम मसाला भी इसमें अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें लास्ट में धनिया पत्ती डाल रहे हैं। तो आप सोच रहे होंगे सबसे लास्ट में पड़ती है धनिया पत्ती, तो हमने इसको अभी तक एक बार भी जैसे ढक के नहीं पकाया है, तो ये बहुत जल्दी पक जाती है। इसमें लास्ट में इसमें धनिया पत्ती डाल के ऑलरेडी और फिर ढक देंगे और सिम गैस पे छोड़ देंगे इसको। तो इससे बहुत ही टेस्टी सब्जी, इसमें जो सौंधापन है वो चला जाएगा। तो इसमें सभी चीज़ डाल दी है और बहुत जल्दी बन जाती है सब्जी, इसलिए हमने अभी सब कुछ डाल दिया है। और बिल्कुल सिम गैस पे 1-2 मिनट के लिए, कुरुंजी भी बहुत जल्दी पक जाते हैं, तो ये पक्के रेडी हो जाएगी। तो 1-2 मिनट के लिए इसको दोबारा से लीड लगा देंगे, यानी ढक्कन लगा के पकाएंगे। तो अब इसमें मैं इस पर ढक्कन लगा दूँगी और ये बिल्कुल 2 मिनट में पक्के रेडी हो जाएगी। कुरुंजी भी बहुत जल्दी पक जाते हैं और जैसे वाटरमेलन के छिलके हैं वो बहुत ही जल्दी पक जाते हैं। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल पक्की रेडी हो गई है और मैंने गैस पहले ही बंद कर दिया था। तो ये सब्ज़ी झटपट से बन जाती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार बना के ज़रूर देखिएगा और मेरे से कमेंट करके बताइएगी कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी। और हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye friend.